Hi, this is N H Green from Green English. आज हम एलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ी जाने वाली ये किताब rainbow the story of English, उसका पहला चैप्टर पढ़ेंगे। यह किताब जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसकी कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ थर्टीन रुपीज़, और इसके अंदर बहुत ही जानकारी आपको मिलेगी, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज वजूद में कैसे आया, इंग्लिश लैंग्वेज पे किन किन लैंग्वेज का जो है प्रभाव पड़ा, और ओल्ड इंग्लिश क्या थी, और मिडिल इंग्लिश क्या, और मॉडर्न इंग्लिश में क्या चेंजेस हुए, और इसके साथ साथ ही इसमें the story of poetry, the story of drama, the story of novels, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। इसका पहला चैप्टर जो है वह है HOW ENGLISH BEGAN. और पहला चैप्टर शुरू करने से पहले कुछ हम बैकग्राउंड जान लेते हैं, जो यहाँ इस किताब में पूरी डिटेल्स में नहीं दी हुई है, लेकिन हम और देख लेते हैं। 450 एडी तक, ईस्वी तक ना ही इंग्लैंड नाम था और ना ही इंग्लिश लैंग्वेज बोली जाती थी। उस जगह पे जो लोग रहते थे वो केल्टिक जनजाति के लोग रहते थे, और वो केल्टिक डायलेक्ट यानी केल्टिक स्थानीय भाषा का इस्तेमाल करते थे। और ये लोग शायद उसी वक्त आए होंगे जब आर्यन भी आए थे। और ये केल्टिक लोगों को हम ब्राइथोन या ब्रिटोन, और बाद में इस नाम की वजह से उस जगह का नाम जो है वह ब्रिटेन भी पड़ा। तैतालीस ईस्वी में रोम ने इस पे आक्रमण किया और इसे अपने कब्जे में ले लिया, और रोम करीबन तैतालीस ईस्वी से 400 या 410 ईस्वी तक वहां पे रहा, और वहां जितने भी आक्रमण होते थे सबसे इनकी रक्षा करता था, क्योंकि रोम के पास अपनी आर्मी थी। लेकिन जब रोमन साम्राज्य जो है इस जगह को छोड़कर अपनी जगह चली गई, तब इन्हें प्रॉब्लम होना शुरू हो गया, क्योंकि यहाँ पे अक्सर पिक्ट्स और स्कॉट्स और बहुत से इन्वेडर्स थे, आक्रमणकारी जो थे हमेशा आक्रमण करते थे। तब ये अपने बचाव के लिए ट्यूटोनिक जनजाति के लोगों को इन लोगों ने निमंत्रण दिया कि आइए और हमारी हिफाजत कीजिए। और ये ट्यूटोनिक जनजाति के जो लोग थे, जिसमें एंगल्स, सैक्सन और जूट थे, इन तीनों को मिलाकर एंग्लो सैक्सन कहते हैं। और इनकी लैंग्वेज भी ट्यूटोनिक थी, यहाँ पे ट्यूटोनिक वो जनजाति से थे तो ट्यूटोनिक वो बोलते थे। वो करीबन चार सौ उन, फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन या फोर हंड्रेड फिफ्टी कहीं कहीं मिलता है एडी में, वो यहाँ पर आ गए। आने के बाद वो लोग काफ़ी खूंखार थे और काफ़ी फियर्सफुल थे। उन लोगों की वजह से ये लोग काफ़ी डर गए, और डर की वजह से यह भाग कर वेल्स पहाड़ के तरफ, पर्वत की तरफ जाकर ये लोग रहने लगे। तो ये यहाँ जो इंग्लैंड का जो नाम पड़ा यही ट्यूटोनिक रेस के लोगों के नाम पे, एंगल के नाम पे इंग्लैंड पड़ा। और लैंग्वेज जो है ट्यूटोनिक में जो है इंग्लिश को, और बाद में जो है ओल्ड अगर इंग्लिश की बात करें तो ये इंग्लिश और इससे इंग्लिश नाम पड़ा। तो चलिए हम चैप्टर ये शुरू अब करते हैं। यहाँ पर the English language, English language जो है काफ़ी नई लैंग्वेज है, यंगर लैंग्वेज है। संस्कृत, पर्शियन, ग्रीक, लैटिन और जितनी भी क्लासिकल लैंग्वेज पुरानी थी उसमें जब ये यूरोपियन लोग, जब यह यूरोपियन और एशियन लैंग्वेज हर जगह पूरे विश्व में शासन कर रही थी, उस वक्त ना इंग्लिश था और ना ही इंग्लैंड था। The English we speak today came from a speech of Germanic tribe. जो इंग्लिश हम आज बोलते हैं ये जर्मनिक ट्राइब से यह लैंग्वेज आई है। और जर्मनिक ट्राइब्स ये तीन जो इसमें मेन जनजाति थी वह एंगल, सैक्सन्स एंड जूट्स थे। इन तीनों को मिलाकर हम एंग्लो सैक्सन कहते हैं। Who invaded England in fifth century, जो फिफ्थ सेंचुरी में यानी 449 में इन्होंने आक्रमण किया इंग्लैंड के ऊपर और इस जगह को अपन जगह, इस कंट्री का नाम भी दिया और लैंग्वेज भी इन लोगों ने दिया। ये जो एंग्लो सैक्सन लोग थे ये जर्मनिक पीपल थे, जो जर्मनी से आए हुए थे, जर्मनी के अगल बगल से आए हुए थे। Who lived in north and west Europe, ये नॉर्थ, उत्तरी और पश्चिमी यूरोप जो है, जो आज के डेट में डेनमार्क, जर्मनी और हॉलैंड बन चुका है, यहाँ से आए हुए लोग थे। और इनकी जो लैंग्वेज थी वो जर्मनिक और ट्यूटोनिक थे। This language were closely related to Latin, Greek, Sanskrit and other language of the Indo European family और लैंग्वेजेस। ये लैंग्वेज जो थी वो बहुत ही करीब थी लैटिन लैंग्वेज की, ग्रीक लैंग्वेज की, संस्कृत की और बाकी जितने भी इंडो यूरोपियन लैंग्वेज थी उनके बहुत करीब थी। अब इंडो यूरोपियन लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो इंडो यूरोपियन लैंग्वेज यानी वैसा लैंग्वेज जो यूरोप और एशिया में बोली जाती थी, जिसमें मेनली ज़्यादातर यूरोप के लैंग्वेज थी और इंडियन लैंग्वेज में संस्कृत थी और ईरान की लैंग्वेज में पर्शियन थी। तो ये सारी लैंग्वेज जो थी ये इंडो यूरोपियन लैंग्वेज थी। इसमें अगर नीचे हम जो फिगर को देखें, एक डायग्राम बना हुआ है, यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पे बाल्टो स्लेविक भी एक लैंग्वेज है, पर्शियन, संस्कृत, ग्रीक, लैटिन और जर्मनिक। और जर्मनिक से ही जो है वेस्ट जर्मनिक और ओल्ड इंग्लिश से इंग्लिश फिर लैंग्वेज जो है वो पूरी तरह से वजूद में आए। तो बाल्टो सेल्विक जो है वो बाल्टिक सी के नज़दीक जो कंट्रीज थे, जैसे जिसमें एस्टोनिया, लैटविया और लिथुनिया, ये सारे जो है आप जब मैप देखेंगे तो मैप में ये सारे इंग्लैंड के करीब के कंट्रीज हैं। तो यहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती थी बाल्टिक सी के करीब वो बाल्टिक लैंग्वेज थी, और बाल्टो और स्लेविक जो थी, स्लेविक और भी कंट्रीज यहाँ पर थी, जैसे एक कंट्री आपका सर्बिया, पोलैंड और यूक्रेन, यहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती थी तो ये बाल्टो स्लेविक हो गई। ओके, जर्मनिक जो है, thus through Germanic English belong to the ancient Indo European family of language. The root of English are, इस डायग्राम में हमने ऑलरेडी देख लिया। अब यहाँ हम देखते हैं the Germanic invaders were called Saxon by the native of England. जो इंग्लैंड के नेटिव लोग थे यानी केल्टिक जो लोग थे, उन लोगों ने जर्मनिक जो इन्वेडर थे उनको सैक्सन कहा, और दूसरी तरफ जो है सैक्सन लोगों ने, सैक्सन लोगों ने उन लोगों को वेल्स या फॉरेनर कहा, वेल्स या फॉरेनर कहा, क्योंकि वेल्स में जाकर ये लोग बस गए थे और वेल्स का मतलब भी फॉरेनर ही यहाँ पे होता है। Okay, they however began to call their language English, और उनके लैंग्वेज को ये इंग्लिश कहना शुरू कर दिया। द वर्ड इंग्लिश जो है, द वर्ड इंग्लिश जो डिराइव्ड हुआ है, the word was derived from the name Angles, जो ओल्ड इंग्लिश में Engle, E N G L E से है। The country was given the name of Angle kin, kin सगा संबंधी और Angle kin that is the race of Angles, Angles के रेस से ही यह नाम जो आया है। अब ये जो है फ्रॉम द 1000 एडी, एक हजार, एक हजार ईस्वी तक जो है यह नाम जो है एंगल लैंड या इंगला लैंड यानी लैंड ऑफ एंगल्स, और धीरे धीरे ये एंगल कीन से ये इंगला लैंड और फिर इंग्लैंड बना और यहीं से जो है लैंग्वेज आई। तो इस तरह से हम देखें तो ये केल्टिक लोग के जो थे, आ, ये ना ही नाम कंट्री का नाम उनका अपना है और ना ही ये लैंग्वेज उनका अपना है। उम्मीद करता हूँ इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, और अगली बार हम दूसरी वीडियो में दूसरा चैप्टर लेकर आएंगे। Thanks for watching this video.